आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है, हमारे पास कॉलम ए में दे रहा है, दे रखा है इफेक्ट और कॉलम बी में है प्रॉब्लम। हमें बताना है कि किस इफेक्ट की क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो स्प्रेड ऑफ एपिडेमिक्स, तो एपिडेमिक्स का क्या मतलब होता है? एपिडेमिक्स का मतलब महामारी, मतलब किसी एक तरह का जो डिजीज़ है, कोई डिजीज़ मैसिव स्केल पे फैल जाए। जैसे कि इसका बहुत basic एग्जांपल ले लो, अगर आप लोग देख रहे हो तो ये कोरोना का टाइम चल रहा है, राइट। तो कोरोना क्या है, एक तरह का एपिडेमिक है। इनफैक्ट इसको पेंडेमिक का नाम दिया गया क्योंकि वर्ल्ड वाइड में फैला हुआ एपिडेमिक है। अचानक से पूरी दुनिया में एक डिजीज़ का फैलना, ये क्या है, एपिडेमिक है। अब ये किस टाइप की प्रॉब्लम है? इकोनॉमिकल है। इकोनॉमिक का मतलब होता है कि पैसे से रिलेटेड, नहीं। क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव है। एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब गवर्नमेंट से रिलेटेड, तो ऑब्वियसली डायरेक्टली तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव नहीं है, पर हाँ कोई एपिडेमिक फैलता है तो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स आती हैं, वो अलग बात है। क्या है, मेडिकल है, तो बेस्ट इसको एक्सप्लेन कर रहा है मेडिकल, क्योंकि भैया डिजीज़ है मतलब मेडिकल अटेंशन चाहिए। कोरोना की वैक्सीन के लिए इतना सारा लोग स्ट्रगल करने में लगे हैं, W H O, World Health Organization, ये लोग सब मेहनत कर रहे हैं ताकि कोरोना की वैक्सीन बना दें हम लोगों के लिए, ठीक है। तो ये क्या है, ये डिजीज़ जो है ये मेडिकल इशू को क्रिएट कर रही है। तो वन जो है इसका आंसर है सी, मेडिकल। अब शॉर्टेज ऑफ फंड्स, फंड्स का मतलब पैसा, पैसे की कमी, तो यार इसको देखते ही बता सकते हो ये तो फाइनेंस से रिलेटेड प्रॉब्लम है। इकोनॉमिकल मतलब फाइनेंस से रिलेटेड प्रॉब्लम, मतलब मान लो कि कोई प्रोजेक्ट पे काम करना है किसी को, ठीक है, कोई कंपनी खड़ी करनी है पर उसके पास फंड्स नहीं है, तो किस टाइप की प्रॉब्लम है, वो है इकोनॉमिकल टाइप की प्रॉब्लम। आपको एक नई दुकान खोलनी है पर आपके पास दुकान को खरीदने के लिए या उसको रेंट पे लेने के लिए पैसा नहीं है, शॉर्टेज ऑफ फंड्स, ये किस टाइप की प्रॉब्लम हो गई, इकोनॉमिकल प्रॉब्लम। ओके, तो सेकंड का आंसर हो गया ए। तो आई होप ये क्वेश्चन आप सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।